दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि flaxseed oil से भी सफ़ेद बालों को काला किया जा सकता है। आप लोगों ने फ्लैक्सीड और flaxseed oil से रिलेटेड ढेरों जानकारियाँ इंटरनेट पर पढ़ी होंगी और वीडियोस भी देखे होंगे। फ्लैक्सीड, जिसे अलसी के नाम से भी जाना जाता है, अलसी के ये चमकदार बीज ढेरों पोषक तत्वों से भरे होते हैं। इन बीजों में omega three fatty acid बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। omega 3 fatty acid एक ऐसा तत्व होता है जिसे हमारा शरीर खुद प्रोड्यूस नहीं कर पाता है और ये मानव शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट तत्व होता है। हमारे शरीर के सिर के बाल से लेकर पैर के नाखून तक जितने भी अंग हैं, सभी अंगों को ये omega 3 fatty acid फ़ायदा पहुंचाता है। omega 3 fatty acid की सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि ये हमें बहुत ही कम सोर्सेज से मिलता है। ये सी फूड, फिश, फ्लैक्सीड, अखरोट और कुछ नट्स से मिल जाता है। इंडिया में ज़्यादातर वेजिटेरियन लोग होते हैं और जो लोग नॉन वेजिटेरियन होते हैं वो लोग भी रोज़ाना सी फूड, फिश नहीं खाते हैं, इसीलिए ज़्यादातर लोगों में omega 3 fatty acid की कमी बनी रहती है। आपको कैसे पता चलेगा कि आप में omega 3 fatty acid की कमी है? omega 3 fatty acid की शरीर में कमी हो जाने पर आपको शरीर के बाहरी रूप से कुछ सिम्टम्स दिखाई देते हैं। वो सिम्टम्स हैं, नंबर वन, रात में नींद ठीक से नहीं आती है। नंबर टू, छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आ जाता है और चिड़चिड़ापन रहता है। नंबर थ्री, किसी भी काम में फोकस या कंसंट्रेशन नहीं हो पाता है। ज़्यादातर ये समस्या स्टूडेंट्स के साथ होती है। नंबर फोर, नाखून पतले हो जाते हैं और जल्दी टूटते हैं। नंबर फाइव, जॉइंट पेन हो सकता है, पैरों में बार-बार क्रैम्प्स आते हैं। नंबर सिक्स, कान में ईयरवैक्स बहुत ज़्यादा बनने लगता है और कभी-कभी सुनने की क्षमता भी कम हो जाती है। नंबर सेवन, लंबे समय तक omega 3 fatty acid की कमी रहने पर हार्ट से रिलेटेड बीमारी हो सकती है। नंबर एट, शरीर की त्वचा और बाल बहुत ड्राई हो जाते हैं। नंबर नाइन, स्कैल्प में ड्राइनेस की वजह से डैंड्रफ होने लगता है। नंबर टेन, ड्राई आइज की प्रॉब्लम हो जाती है। बाजार में omega 3 capsules भी मिलते हैं जो कि काफ़ी एक्सपेंसिव होते हैं, लेकिन उन omega 3 capsules में flaxseed oil ही भरा होता है। 100 ग्राम flaxseeds में 22.9 ग्राम यानी कि लगभग 23 ग्राम के करीब omega 3 fatty acid होता है। हमारे शरीर को omega 3 fatty acid की डेली रिक्वायरमेंट होती है। हेल्दी शरीर को per day 500 milligram omega 3 fatty acid की ज़रूरत होती है और जिन लोगों को हार्ट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है उन्हें 1 gram per day omega 3 fatty acid की ज़रूरत पड़ती है। यानी कि आप फ्लैक्सीड एक दिन में 1 से 2 चम्मच तक खा सकते हैं।
और अगर आप flaxseed oil का इंटेक करना चाहते हैं तो हाफ टेबल स्पून से लेकर वन टेबल स्पून तक कर सकते हैं। लेकिन अलसी और alsi ka tel काफ़ी गर्म तासीर के होते हैं, इसीलिए आप अपनी शारीरिक स्थिति के हिसाब से ही इसका इंटेक करें। ये ना सिर्फ बालों को फ़ायदा पहुंचाता है बल्कि शरीर के सभी अंगों को फ़ायदा पहुंचाता है। आइए जान लेते हैं कि फ्लैक्सीड और flaxseed oil से हमें क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। नंबर वन, अलसी और अलसी के तेल में मौजूद omega 3 fatty acid हमारे बॉडी सेल्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। omega 3 fatty acid हमारे शरीर के हार्ट और लंग्स के फंक्शन को सपोर्ट करता है। इसके अलावा हमारे इम्यून सिस्टम और हार्मोन सिस्टम को भी सपोर्ट करता है। नंबर टू, इसमें मौजूद omega 3 fatty acid memory को इम्प्रूव करता है, जिससे लर्निंग पावर बढ़ जाता है। इसीलिए ये स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। नंबर थ्री, अलसी और alsi ka tel हड्डियों को मजबूत करता है, जिसकी वजह से बुढ़ापे की हड्डियों की बीमारी से बचा जा सकता है। नंबर फोर, अलसी के बीजों में प्रोटीन अच्छी मात्रा में होता है, इसीलिए ये मसल्स को स्ट्रॉन्ग बनाता है और बालों को भी स्ट्रॉन्ग बनाता है। नंबर फाइव, इसमें मौजूद मैंगनीज एंटी एजिंग का काम करता है। इसके इस्तेमाल से ageing process slow down हो जाता है। नंबर सिक्स, इसमें विटामिन बी वन होता है जो दिमाग को ठंडा रखता है, जिसकी वजह से नींद अच्छी आती है और स्ट्रेस लेवल भी कम होता है। नंबर सेवन, इसमें फॉस्फोरस होता है, जिसकी वजह से बाल बहुत सुंदर और मजबूत हो जाते हैं। जिन लोगों के बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं उन्हें इसका इंटेक और एप्लीकेशन दोनों करना चाहिए। नंबर एट, इसमें मौजूद सिलेनियम स्किन को यंग बनाता है। नंबर नाइन, फ्लैक्सीड और flaxseed oil के इंटेक से पाचन तंत्र मजबूत होता है। नंबर टेन, ये कॉन्स्टिपेशन की समस्या को दूर करता है, जिसकी वजह से पाइल्स की समस्या में काफ़ी फ़ायदा होता है। नंबर इलेवन, ये चेहरे की झाइयों को दूर करता है, डार्क सर्कल को दूर करता है, धूप से स्किन जो टैन हो जाती है उसे भी ठीक करता है। नंबर ट्वेल्व, ये बालों के रूखेपन को दूर करता है। नंबर थर्टीन, ये ड्राई आइज़ की प्रॉब्लम में फ़ायदेमंद होता है। नंबर फोर्टीन, ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। नंबर फिफ्टीन, ये जोड़ों को स्ट्रॉन्ग बनाता है, जोड़ों के बीच के चिकनाहट को मेंटेन रखता है। नंबर सिक्सटीन, ये थायराइड के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है। नंबर सेवनटीन, ये गॉल ब्लैडर को हेल्दी बनाता है। नंबर एटीन, ये किडनी के फंक्शन को नॉर्मल करता है। अलसी के बीज और इसका तेल शक्ति से भरपूर होते हैं। ये इतने शक्तिशाली होते हैं कि हमारे सिर के बाल से लेकर पैरों के नाखून तक जितने भी अंग हैं सभी अंग को फ़ायदा पहुंचाते हैं। Flaxseed oil dry hair, dry skin और जॉइंट्स के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि इसमें अल्फा लिनोलेनिक एसिड होता है जिसे ALA के नाम से भी जाना जाता है। ये alpha linolenic acid dry skin, dry hair और जॉइंट्स के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। अल्फा लिनोलेनिक एसिड हमारे हार्ट को मजबूत बनाता है, जिसकी वजह से हार्ट की बीमारियों से बचा जा सकता है। सदियों से आयुर्वेद में alsi ke tel का इस्तेमाल वात के रोगों को ठीक करने के लिए किया जाता आ रहा है, क्योंकि शरीर में जब वात का संतुलन बिगड़ जाता है तो वात यानी कि हवा की वजह से शरीर के अंदर की ओर ड्राइनेस आ जाती है। उस ड्राइनेस की वजह से वात के रोगियों को काफ़ी दर्द सहना पड़ता है। ऐसी कंडीशन में आयुर्वेदिक इलाज के दौरान flaxseed oil का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि flaxseed oil वात को बैलेंस करता है। अगर किसी को भी वात की वजह से जोड़ों में दर्द रहता है तो ऐसे लोगों पर फ्लैक्सीड और flaxseed oil जादू की तरह काम करता है। वात के रोगियों को वन टेबलस्पून flaxseed oil सुबह खाली पेट गर्म पानी में मिलाकर पीना चाहिए। Flaxseed oil से बाल काले कैसे होते हैं? Flaxseed oil में vitamin A, vitamin B three, vitamin B six, vitamin B twelve, vitamin B nine, vitamin C, vitamin D, vitamin E, calcium, copper, iron, magnesium, potassium, zinc, protein और omega 3 fatty acid होते हैं। आप लोगों को याद होगा कि मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि सफ़ेद बालों को फिर से काला करने के लिए कौन-कौन से विटामिन और मिनरल्स की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसे ज़रूर देखना, उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सफ़ेद बालों को फिर से काला करने के लिए टोटल 26 पोषक तत्वों की ज़रूरत पड़ती है। उन 26 पोषक तत्वों में से 16 पोषक तत्व तो हमें फ्लैक्सीड या flaxseed oil से ही मिल जाते हैं। इसके अलावा मैंने एक वीडियो बनाया था पुलकित भाई पर, जिन्होंने लगभग 10 महीनों में अपने पूरे सफ़ेद बालों को जड़ से काला कर लिया था। उस वीडियो में मैंने उनकी पूरी डाइट शेयर की थी। उस वीडियो की लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। पुलकित भाई ने flaxseed oil का इस्तेमाल अपने बालों पर लगाने के लिए तो नहीं किया था, बल्कि Zeroblend का flaxseed oil उन्होंने डेली अपने मॉर्निंग के ओट मिल्क शेक में मिलाकर कंज्यूम किया था। इसके अलावा उन्होंने सफ़ेद बालों को काला करने के लिए काफ़ी चीज़ों का सहारा लिया था। वो सब कुछ मैं ऑलरेडी उस वीडियो में शेयर कर चुकी हूँ। Flaxseed oil से सफ़ेद बाल काले होने का रिव्यू मुझे पुलकित भाई के अलावा और किसी भी सब्सक्राइबर से नहीं मिला, लेकिन हाल ही में मेरे मोबाइल पर यूट्यूब सजेशन में एक वीडियो आया था। मैंने उस वीडियो को देखा, वो चार साल पुराना वीडियो है। वो मेरा वीडियो नहीं है, किसी और यूट्यूब क्रिएटर का वीडियो है। प्रियंका जॉर्ज नाम की एक बेहद खूबसूरत फीमेल यूट्यूब क्रिएटर हैं। उन्होंने वो वीडियो इंग्लिश में बनाया है। उस वीडियो में प्रियंका जॉर्ज मैम ने flaxseed oil का रिव्यू बताया है। उन्होंने काफ़ी ऑनेस्ट रिव्यू दिया है। उस वीडियो में प्रियंका जॉर्ज जी ने बताया है कि वो flaxseed oil को अपने बालों पर अप्लाई और इंटेक करती थी, लेकिन रेगुलर नहीं करती थी, कभी कभार ही करती थी।
तब उन्हें उसका कोई भी रिजल्ट नहीं मिला, लेकिन फिर उन्होंने flaxseed oil का इंटेक और बालों पर एप्लीकेशन रेगुलर करना शुरू किया। लगभग तीन महीनों तक उन्होंने रेगुलर किया तो उन्हें flaxseed oil के गजब के फ़ायदे हुए। उनका कहना है कि flaxseed oil का टेस्ट अच्छा नहीं होता है। वो फाइव एम एल ऑयल गर्म पानी में मिलाकर पीती थी। लगातार flaxseed oil का इंटेक और एप्लीकेशन अपने बालों पर और स्किन पर करती थी। तीन महीनों में उनके पार्टिंग में कुछ सफ़ेद बाल थे, वो काले होने लगे। उनके पास बिफोर और आफ्टर की पिक्चर तो नहीं है, पर उनके बोलने के तरीके से ही पता लगता है कि वो अपना जेन्युइन रिव्यू दे रही हैं। अगर वो वीडियो आप भी देखना चाहते हैं तो आप यूट्यूब सर्च बार में Priyanka George flaxseed oil type करेंगे तो वो वीडियो आपको मिल जाएगा। उन्हीं के वीडियो में एक विदेशी महिला का कमेंट है कि उस महिला के हस्बैंड जब थर्टी इयर्स के थे तो उनके बाल सफ़ेद होने लगे थे और अब उस महिला के हस्बैंड की एज फोर्टी टू इयर्स है और उन्हें कुछ हार्ट की प्रॉब्लम हुई तो उनके डॉक्टर ने ओमेगा थ्री फिश ऑयल के सप्लीमेंट की एडवाइस दी। उस विदेशी महिला के हस्बैंड ने डेली ओमेगा थ्री के कैप्सूल्स खाना शुरू किया तो एक महीने में ओमेगा थ्री की वजह से उनके हस्बैंड के सफ़ेद बाल डार्क ब्राउन होने लगे। इनके केस में हो सकता है कि उस महिला के हस्बैंड में ओमेगा थ्री की कमी की वजह से बाल सफ़ेद होने लगे थे। डॉक्टर ने omega three fish oil supplement heart की वजह से खाने के लिए दिया, लेकिन ओमेगा थ्री ने हार्ट को ठीक करने के साथ साथ उनके बालों पर भी काम करना शुरू कर दिया। मैंने भी ज़ीरो ब्लेंड का flaxseed oil मंगवाया है। ऐसे तो अमेज़ोन पर बहुत सारी ब्रांड के flaxseed oil मिलते हैं, लेकिन पुलकित भाई के वीडियो के बाद मैंने ज़ीरो ब्लेंड के बहुत सारे प्रोडक्ट मंगवाए और यूज़ करने के बाद मेरे कुछ वीडियोस में मैंने आप लोगों के साथ अपने रिव्यूज़ भी शेयर किए हैं। मेरे काफ़ी सारे सब्सक्राइबर भी ज़ीरो ब्लेंड के ऑयल यूज़ करते हैं और मुझे इंस्टाग्राम पर अपने अपडेट देते रहते हैं। मेरे काफ़ी सारे सब्सक्राइबर भी ज़ीरो ब्लेंड के ऑयल्स यूज़ करते हैं और वो मुझे इंस्टाग्राम पर बताते हैं कि वो ज़ीरो ब्लेंड ऑयल की क्वालिटी से काफ़ी सेटिस्फाइड हैं। ज़ीरो ब्लेंड का flaxseed oil भी काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का ऑयल है। ये कोल्ड प्रेस मेथड द्वारा निकाला गया अनरिफाइंड ऑयल है, यानी कि अलसी के बीजों में से ऑयल निकालते समय किसी भी तरह का केमिकल प्रोसेस या हीट का इस्तेमाल नहीं किया गया है। इसमें किसी भी तरह का आर्टिफिशियल कलर या फ्रेगरेंस का भी इस्तेमाल नहीं किया गया है। ऑयल का गोल्डन येलोइश कलर इसका अपना नेचुरल कलर है। इस ऑयल की माइल्ड सी सुगंध है जो कि नेचुरल सुगंध है। मैंने इसे गर्म पानी में मिलाकर पिया तो मुझे इसका टेस्ट बिल्कुल अलसी के टेस्ट जैसा ही लगा। इस ऑयल को आप गर्म पानी में मिलाकर या दूध में या स्मूदीज़ में या सूप में किसी भी लिक्विड फूड में मिलाकर इसका इंटेक कर सकते हैं। मेरा ये वीडियो किसी भी कंपनी द्वारा स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, लेकिन ज़ीरो ब्लेंड के सभी प्रोडक्ट वाकई बहुत ही अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट हैं। अब तक मैंने जितने भी प्रोडक्ट यूज़ किए हैं किसी में भी वन परसेंट इशू नज़र नहीं आया।
Zeroblend flaxseed oil को अगर आप खरीदना चाहते हैं तो इसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप खरीद सकते हैं। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि मुझे ग्रे हेयर से रिलेटेड जो भी जानकारी मिलती है मैं वो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। सफ़ेद बालों को फिर से काला करना मुश्किल तो होता है, लेकिन नामुमकिन नहीं। मेरे reverse grey hair success stories की प्लेलिस्ट के वीडियोस देखने के बाद आप लोगों को ये तो पता चल ही गया होगा कि उम्र के किसी भी पड़ाव में सफ़ेद बालों को फिर से काला किया जा सकता है। सिर्फ मेहनत और पेशेंस की ज़रूरत होती है। मैं अपने सभी सब्सक्राइबर से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि आप मेरा कोई भी वीडियो देखकर सिर्फ एक चीज़ पर डिपेंड ना रहें, क्योंकि सफ़ेद बालों को फिर से काला करने के लिए 26 पोषक तत्वों के साथ हेल्दी लाइफस्टाइल, स्ट्रेस फ्री होना भी बहुत ज़रूरी है। आज की वीडियो में मैंने फ्लैक्सीड और flaxseed oil के बारे में बताया है। मैं ये दावे के साथ तो नहीं कह सकती कि आप सिर्फ ये ऑयल यूज़ करके अपने सफ़ेद बालों को फिर से काला कर सकते हैं। Flaxseed oil आपके सफ़ेद बालों को फिर से काला करने में हेल्प या सपोर्ट करेगा। इसके साथ साथ आपको दूसरी चीज़ों को भी फॉलो करते रहना चाहिए। जितना आपसे पॉसिबल हो उतनी चीज़ों को फॉलो करें, जैसे कि व्यायाम, आंवला इंटेक, शीर्षासन, हेल्दी डाइट वगैरह वगैरह। अगर आप अपनी रेगुलर डाइट में सी फूड, फिश, अखरोट या फ्लैक्सीड खाते हैं तो आपके शरीर में omega 3 fatty acid की कमी नहीं होगी। लेकिन इनमें से कोई भी चीज़ आपकी डाइट में नहीं होती है तो आपके अंदर omega 3 fatty acid की कमी ज़रूर होगी। How to intake flaxseed and flaxseed oil. Flaxseed आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप में आसानी से मिल जाएगा। अगर ना मिले तो आप इसे ऑनलाइन से मंगवा सकते हैं। मैंने Zeroblend का फ्लैक्सीड ऑनलाइन से मंगवाया है, जो कि प्रीमियम क्वालिटी के अनरोस्टेड फ्लैक्सीड हैं। इसकी क्वांटिटी है 250 ग्राम और इसकी कीमत है 110 रुपीज़। आप इसे ड्राई रोस्ट करके भी खा सकते हैं या फिर इसे ड्राई रोस्ट करके इसका पाउडर बना के इसका इंटेक कर सकते हैं। Flaxseed पाउडर इंटेक करने का बेस्ट टाइम होता है रात को सोने से कुछ देर पहले आधा ग्लास गर्म पानी में 1 टेबलस्पून flaxseed पाउडर को मिलाकर पी सकते हैं। इसके अलावा आप flaxseed पाउडर को फ्रूट या सैलेड में मिलाकर भी खा सकते हैं। आप flaxseed oil का भी इंटेक किसी भी लिक्विड फूड में मिलाकर कर सकते हैं। लेकिन अगर आप flaxseed पाउडर को कंज्यूम कर रहे हैं तो आपको flaxseed oil कंज्यूम करने की ज़रूरत नहीं है। तब आप flaxseed oil को सिर्फ एक्सटर्नल यूज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि फेस पर रात को सोने से पहले लगा सकते हैं, अपने बालों में इसको डायरेक्ट भी अप्लाई कर सकते हैं या फिर अपने किसी भी ऑयल में इसको मिलाकर लगा सकते हैं। ठंड के मौसम में आप flaxseed oil को डायरेक्ट ही अप्लाई कर सकते हैं। Side effect.
अलसी और alsi ka tel बहुत ही गर्म तासीर के होते हैं, इसीलिए इनका इंटेक मौसम और अपनी शारीरिक स्थिति के आधार पर कम ज़्यादा कर सकते हैं। अलसी के बीज दिन भर में टू टेबलस्पून खाया जा सकता है, लेकिन अलसी का तेल हाफ टेबलस्पून ही काफ़ी होता है। अलसी और alsi ka tel दोनों को साथ में इंटेक ना करें, क्योंकि दोनों एक ही चीज़ होती हैं। फ्लैक्सीड आपको आसानी से किसी भी ग्रोसरी शॉप में मिल जाएगा। अगर ना मिले तो आप इसे ऑनलाइन से मंगवा सकते हैं। मैंने Zeroblend flaxseed और Zeroblend flaxseed oil की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप खरीद सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को मेरी ये जानकारी पसंद आए तो प्लीज़ मुझे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझसे जुड़े रहने के लिए मुझे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you दोस्तों, थैंक यू.